दिपका पादुकोन फिल्मों के साथ साथ कई ग्लोबल फैसन इवेंट्स में अपनी प्रेजन्स के चलते भी सुर्ख्यों में रहती हैं। उनका नाम पहले ही वॉलिवूड की हाइस पेड एक्ट्रेस की लिस्ट में नंबर एक पर है। अब उनके नाम एक और उपलब्धी दर्ज हो गई है। इस बात में तो कोई दोराय नहीं है कि एक्ट्रेस दीपका पादुकोन की एक बड़ी फैन फालोइंग है। हिंदी फिल्म इंडरस्ट्री के अलावा भी उन्होंने दुनिया भर में नाम कमाया है। वॉलिवोट की सबसे बहतरिन एक्ट्रेस में से एक दीपका पादुकोन ने हाली में अपने नाम एक और बड़ी उपलब्धी कर ली है। हाली में एशिया की सबसे प्रभाशाली महिलाओं की एक लिस्ट जारी की गई है जिसमें टीवी और फिल्म वर्ल्ड में दीपका पादुगोन टॉप पर है। एशिया की सबसे प्रवाशाली महिला का चुनाव सबसे ज़्यादा सोशल मेडिया फॉलोवर्स, गूगल सर्च और अन्य रैंकिंग को ध्यान में रखते हुए किया गया था। बता दे कि एक्टरिस के 1.39 मिलियन फॉलोवर्स हैं। उनकी शोशल मेडिया एंगेजमेंट, ट्विट, इंप्रेशन सबसे ज़्यादा है। इसके अलावा एक्टर्स को सबसे ज़्यादा मेंशन किया गया है। वलिवोट के सबसे बहतरिन एक्टरिस में से एक दीपका पादुकोन ने हाली में अपने नाम एक और बड़ी उपलब्धी कर ली है। हाली में एशिया की सबसे प्रभावशाली महिलाओं की एक लिस्ट जारी की गई। इसमें संगीत, टीवी और फिल्म, ब्यूटी, राजनीती और बिजनेस समेत अलग-लग शेत्रों से दुनिया के सौ बरे देशों के सबसे प्रभावशाली नामों की पहचान की गई। ऐसे में दीपका पादुकॉन एशिया की सबसे प्रभावशाली महिला के तहट सोशल मेडिया पे 149 मिलियन फॉलोइंग के साथ टॉप पे छाय हुई है। उन्हें इंस्टाग्राम, ट्विटर और गूगल जैसे सभी ओनलाइन प्रेटफॉर्म्स पे सबसे ज़्यादा सर्च किया गया है। इसे के साथ दीपका पाधुकॉन, अब एरियाना ग्रेंडे, किम कैडेशियन, एडेल और सेलीन डियोन जैसे नामों के साथ जूर गई है। वैसे यह कोई हैरानी की बात नहीं है कि दीपका पहले ही लिवाइस, नाइकी, टी शोट और चौपार जैसे ब्रैंड को मैनेज करती है। वर्क फ्रंट की बात करें तो दीपका ने हाली में शकुन बत्रा की अगली फिल्म की शुटिंग पूरी की है। इसके अलावा वह 83 पठान और फाइटर जैसे फिल्मों में नज़र आएंगी। गुरो रिपोर्ट पब्लिक निउस